तो दोस्तों मैं आखिरकार आ ही गया हूं और मैं आज बात करूंगा अलका की आशिकी के perfumes के बारे में। क्या ये नाम नहीं है इसका? क्या नाम है फिर? अलका की क्या क्या नाम क्या है यार? अलबेत aldimashqi, ये नाम है। ठीक है दोस्तों, तो अलबेत aldimashqi के perfumes के बारे में। अच्छा यार, ये सच में वैसे अलका की आशिकी नहीं था इसका नाम, मैं तो अभी तक ये समझता था। ओह my bad. Hello मेरे दोस्तों, मैं Rahul Sidwan और आज हम बात करने वाले हैं एक क्लोन कंपनी के बारे में। क्लोन कंपनी कौन सी होती है? तो क्लोन कंपनीज वो होती है जो अपनी खुद की कलाकारी तो नहीं दिखाती हैं, बल्कि वो क्या करती हैं कि दूसरे जो luxury perfumes होती हैं उनकी फ्रेग्रेंस को कॉपी करने की कोशिश करती है और कई केसेस में वो कामयाब हो जाते हैं और बहुत सारे केसेस में वो कामयाब नहीं भी हो पाते हैं। तो आज हम बात करेंगे ऐसे ही कंपनी अलबेत aldimashqi के बारे में और मैं दिखाऊंगा अलबेत aldimashqi के पंद्रह, उंगलियां कम पड़ गई तो दस और पांच, पंद्रह perfumes को देखेंगे यार कि क्या वो अपना पैसा वसूल कराते हैं या फिर आपका उनको खरीदने के बाद हो जाता है नुकसान। और साथ ही मैं ये भी बताऊंगा कि मेरे फेवरेट उनमें से कौन से perfumes हैं जो आप जरूर ट्राई कर सकते हो और इस बारे में भी बात करेंगे कि वो ऐसे perfumes कौन से हैं जिनके clones ज्यादातर मार्केट में अभी अवेलेबल है नहीं, तो आप अलबेत aldimashqi की तरफ जा सकते हो और उनको ट्राई कर सकते हो। प्लस मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि ये बहुत ज्यादा डिटेल रिव्यू नहीं है, अभी इनकी कुछ फ्रेग्रेंसेस अंडर टेस्टिंग ही है, बट फर्स्ट इंप्रेशन जो मेरा रहा उनका, उनके हिसाब से मैंने अभी इनको रैंक किया हुआ है। तो हम चलते हैं फिफ्टीन स्पॉट पर जो मिला है The One Man को। क्या होता है दोस्तों कि इनकी प्रेजेंटेशन लगभग सेम होती है, बस यहाँ पे स्टिकर चिपका हुआ मिलता है, जैसे यहाँ पर मिला है आपको The One Man का। और ये अगर आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूं कि ये क्लोन है डीएनजी के the one EDP का और ये आपको वैसे से ही फील देता है। इसके बाद फोर्टीन स्पॉट पर चलते हैं हम, जो मिला है टॉम फोर्ड के Ombre Leather के क्लोन को, जो है Ombre Leather। और ये जो पर्टिकुलरली है ये है Ombre Leather सिक्सटीन। क्या है दोस्तों कि Ombre Leather जो टॉम फोर्ड का परफ्यूम है, जो कि ब्लैक बोतल आती है आपको पता है, उससे पहले भी एक परफ्यूम लॉन्च हुआ था जो कि उनकी नीश वाली लाइन का था, जिसकी प्रेजेंटेशन आपको पता है कि एक दवाई की बोतल जैसी होती है और उसका नाम था Ombre Leather सिक्सटीन और वो हुआ भी टू थाउजेंड सिक्सटीन में लॉन्च था। पर आपको ये वाली बात भी जानना जरूरी है कि वो जो Ombre Leather सिक्सटीन था और जो उसके बाद Ombre Leather लॉन्च हुआ है, उन दोनों की फ्रेग्रेंस लगभग लगभग सेम है, उनमें कोई ज्यादा अंतर नहीं है और ऐसा ही इसके साथ है। तो ये भी आपको Ombre Leather वाला ही डीएनए देगा और लगभग वैसे ही फील कराएगा। साथ ही इसकी परफॉर्मेंस भी अच्छी है तो आप इसे जरूर ट्राई कर सकते हो। थर्टीन स्पॉट पर चलते हैं और इस फ्रेग्रेंस के बहुत ज्यादा क्लोन आपको मार्केट में मिलेंगे नहीं, तो ये आप जरूर ट्राई कर सकते हो। ये है टू वन टू VIP का क्लोन। तो इसमें लिखा है यहाँ पे टू वन टू VIP, जो कैरोलिना हरेरा है उसका एक आता है टू वन टू VIP, ये क्लबिंग फ्रेग्रेंस है और ये आपको वैसे से ही फील देता है, जिसमें वैसे ही मॉडर्न मैन वाली एक वाइब है जो आप अपनी क्लबिंग जैसे सिचुएशंस में लगा सकते हो, वेडिंग जैसे सिचुएशंस में लगा सकते हो या पार्टीज में लगा सकते हो। ट्वेल्थ स्पॉट पर चलते हैं और जो ट्वेल्थ स्पॉट मिला है वो मिला है One million Elixir के क्लोन को। मैंने जैसे कि बताया कि यार प्रेजेंटेशन इनकी लगभग सेम ही रहती है, हल्का फुल्का सा डिफरेंस हो जाता है और बाकी तो ये स्टिकर का डिफरेंस रहता है बस यहाँ पर। पर ये भी एक अच्छा क्लोन है जो आपको One million Elixir की याद दिलाता है, तो आप इसको भी ट्राई कर सकते हो, ये भी चीज सही है। और आप देखोगे कि स्क्रीन पर भी इनके जो प्राइसेस है वो लिखे आ रहे हैं, तो आपको एक अंदाजा मिल जाएगा कि इनका प्राइस कितना रहता है। बाकी बोतल कैपेसिटी की बात करूं मैं तो 75 ml की ही बोतल कैपेसिटी रहती है, यानी पूरी 100 ml जो स्टैंडर्ड होता है हमारा 100 ml, वो आपको बोतल कैपेसिटी तो नहीं मिलती है, बट 75 ml के हिसाब से भी ये कोई बुरे clones नहीं है। इलेवन स्पॉट पर चलते हैं और यहाँ पर एक ऐसा परफ्यूम है जिसका क्लोन आपको आराम से नहीं मिलता है, जो कि है वाईएसएल La Nuit de L'Homme। और La Nuit de L'Homme का जो ये क्लोन है वो है L,Nuit. और मानना पड़ेगा दोस्तों कि ये वाला जो क्लोन है वो काफी अच्छा है, आप इसे जरूर ट्राई कर सकते हो। ये आपको बिल्कुल वैसे ही फील तो नहीं दे पाता है जैसा आपको La Nuit de L'Homme देता है, उतनी ज्यादा अट्रैक्टिव तो ये फील नहीं दे पाते हैं, बट एक काफी अच्छा क्लोन है और मुझे ये अच्छा लगा है, क्योंकि La Nuit de L'Homme के वैसे भी बहुत ज्यादा मार्केट में clones अवेलेबल है नहीं। टेन स्पॉट पर चलते हैं और जो टेन स्पॉट मिला है वो मिला है बुल्गारी Tygar के क्लोन को, जो है Tygar यूनिसेक्स। इस पे भी यहाँ पर लिखा हुआ है Tygar यूनिसेक्स। और दोस्तों ये बुल्गारी Tygar का एक अच्छा क्लोन है। इसके साथ मुझे प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये यार लीक हो रहा है एक्चुअल में, जो इसका स्प्रेयर के यहाँ से ये हमेशा निकलता रहता है थोड़ा थोड़ा सा, तो ये चीज मुझे अच्छी नहीं लगी। अल बैत aldimashqi वालों को अपने स्प्रेस पे थोड़ा सा काम करना चाहिए, अपनी बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी और इंप्रूव करनी चाहिए, तो ये और ज्यादा बेटर हो जाएगा। बाकी बुल्गारी Tygar का ये एक अच्छा क्लोन है जिसे आप जरूर ट्राई कर सकते हो। और हाल फिलहाल में ही मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें बुल्गारी Tygar के बेस्ट clones रखे थे, उसके अंदर ये वाला परफ्यूम शामिल हुआ है। नाइन स्पॉट पर चलते हैं और नाइन स्पॉट मिला है perfumes de Marly Delina Exclusif के क्लोन को, जो है एक्सक्लूसिव डेलिना अल बैत aldimashqi का। और जो Delina Exclusif के बारे में नहीं जानते वो लोग ये जान ले कि वो एक अच्छी विमेन फ्रेग्रेंस है, और वैसे ही ये है, तो ये फ्रेग्रेंस भी विमेन पर काफी अच्छी लगती है। एट स्पॉट पर चलते हैं और जो एट स्पॉट मिला है वो मिला है Aventus के क्लोन को, यानी क्रीड Aventus के क्लोन को। तो क्रीड Aventus का जो ये क्लोन है इसका नाम है Aventus, और Aventus के क्लोन के हिसाब से ये एक अच्छा क्लोन है। इसकी परफॉर्मेंस भी एकदम धांसू है, जबरदस्त परफॉर्मेंस मिलती है यार आपको, जो आपको कॉम्प्लीमेंट्स भी दिलाती है। बाकी Aventus का डीएनए तो है ही ऐसा जो सभी लोगों को पसंद आता है, बहुत वर्सेटाइल रहता है और आप इसे कभी भी कहीं भी आराम से लगा सकते हो। प्लस मैंने अल बैत aldimashqi के अंदर ये देखा है कि कुछ perfumes के अंदर परफॉर्मेंस को और ज्यादा एनहांस करने के लिए इन्होंने कुछ सिंथेटिक इंग्रेडिएंट्स का यूज किया है, जो कभी कभार थोड़े से ओवर पावरिंग से लग जाते हैं, थोड़े ज्यादा सिंथेटिक पता चल जाता है। तो ये अल बैत aldimashqi वालों ने किया हुआ है। इसी वजह से जो अल बैत aldimashqi के perfumes है इनकी परफॉर्मेंस ज्यादातर आपको अच्छी ही मिलती है। बाकी कई सारे केसेस ऐसे हैं जिनमें ब्लेंड भी आपको एकदम जबरदस्त मिलता है, उसमें आपको सिंथेटिकनेस उतनी नहीं पता चलती। बाकी जो ये Aventus है इसमें भी आपको शुरू में थोड़ी सी सिंथेटिकनेस वो पता चल जाती है, बट ओवरऑल ये एक अच्छा ब्लेंड है जो आपको कॉम्प्लीमेंट्स भी दिलाता है और गजब का परफॉर्म भी करता है। सेवन स्पॉट पर चलते हैं और सेवन स्पॉट जो मिला है उसका क्लोन आपको इतनी जल्दी नहीं मिलता। यहाँ पे क्लोन है निशाने Hacivat का, और जो ये क्लोन है ये है अल बैत aldimashqi का Hacivat यूनिसेक्स। तो Hacivat यूनिसेक्स भी ये देखो यहाँ पे भी इन्होंने लेबल लगा रखा है यार, और ये कुछ नहीं करते हैं, ये सिर्फ लेबल लगा देते हैं, बाकी जो बॉटल प्रेजेंटेशन है वो लगभग लगभग सेम ही रहती है। और मानना पड़ेगा यार कि ये Hacivat का एक अच्छा क्लोन है जिसे आप जरूर ट्राई कर सकते हो। तो अल बैत aldimashqi ने यहाँ पर अच्छा काम किया हुआ है। सिक्स स्पॉट पर चलते हैं और यहाँ पर आपको मिलेगा Dior Sauvage EDT का क्लोन, जो है अल बैत aldimashqi का Sauvage. तो जो ये सोवाज है, ये जो क्लोन है, ये डियोर सोवाज ईडीटी का है। ये ईडीपी एलिक्सिर या फिर और किसी चीज का नहीं है। तो आपको इस चीज के बारे में ध्यान रखना है और उसी हिसाब से ही इसको ट्राई या परचेज करना है। और ओवरऑल ये भी मुझे अच्छा लगा है। तो अलबैत aldimashqi ने ऐसा किया हुआ है कि आप इनके परफ्यूम जरूर ट्राई कर सकते हो। ये ऐसे नहीं है कि ये आपके लिए कुछ रिग्रेट या फिर रिडंडेंट परचेज बन जाएंगे। पांचवें स्पॉट पर चलते हैं और जो पांचवा स्पॉट मिला है वो मिला है ब्लू डी शनैल के क्लोन को, जो है ब्लू डी। इस पे भी देखो यार, यहाँ पे ब्लू डी लिखा हुआ है, तो ये आपको अगर नहीं पता तो ये ब्लू डी शनैल का क्लोन है। और ब्लू डी शनैल का जैसे मैं पहले भी बता चुका हूँ कि एग्जैक्ट क्लोन तो कोई भी नहीं बना पाया है, बट ये चीज अच्छी है, इसको ट्राई किया जा सकता है। साथ ही मैं एक और आपको ब्लू डी शनैल का अच्छा क्लोन दिखा देता हूँ, जो है ब्लू बाय अहमद अल मगरिबी। तो ये भी एक ऐसी चीज है यार जिसको आप जरूर ट्राई कर सकते हो, मुझे काफी पसंद आया। और इसकी जो परफॉर्मेंस है वो भी काफी अच्छी है, थोड़ा सा सिंथेटिकनेस तो इसके अंदर है, बट परफॉर्मेंस ब्लू डी शनैल के क्लोन के हिसाब से अहमद अल मगरिबी वालों ने भी अच्छी दी हुई है। बाकी ये जो ब्लू डी शनैल है, हाँ इसके तो क्या ही कहने यार, ये गजब की फ्रेग्रेंस है। शनैल ने सबसे बेस्ट अगर किसी चीज में काम किया है तो वो ब्लू डी शनैल में ही किया है। इसको यार जरा स्प्रे कर लेते हैं ब्लू डी शनैल को। ओ हो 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 हो, क्या बात है यार, ऐसी फील तो कोई नहीं दे पाता। पर यार जो शनैल का परफ्यूम है वो महंगी चीज है, तो ऐसे ही ब्लाइंड बाय नहीं कर सकते आप। पहले decants वगैरह लेकर आप ट्राई कर सकते हो, किसी के भी, चाहे शनैल का हो चाहे अलबैत aldimashqi का हो, वो थोड़ा सा ज्यादा बेटर रहता है। फोर्थ स्पॉट पर चलते हैं और फोर्थ स्पॉट मिला है Spicebomb extreme. इसके बारे में पता है ना दोस्तों आपको, Spicebomb extreme grenade नहीं है ये, एक्चुअल में परफ्यूम है। तो इसके क्लोन को मिला है फोर्थ स्पॉट और ये फोर्थ स्पॉट है। यहाँ पे पूरा नाम लिखा ही हुआ है इन्होंने, ये लिखा है देखो Spicebomb extreme. देख रहे हो यार कि प्रेजेंटेशन इनकी बिल्कुल सेम सी रहती है। तो ये भी Spicebomb extreme का एक अच्छा क्लोन है। Spicebomb extreme के वैसे भी बहुत ज्यादा क्लोन है नहीं मार्केट में, तो ये आपको काफी अच्छी फील देता है। साथ ही Spicebomb extreme का एक और अच्छा क्लोन है जो कि फ्रेग्रेंस वर्ल्ड का है और इसका नाम है Marc and Victor extreme O the spice. पता नहीं यार क्या नाम लिख रखा है इन्होंने, बट ये Viktor and Rolf Spicebomb extreme का ही क्लोन है और ये भी चीज ठीक है, इसको भी आप ट्राई कर सकते हो। ब्लेंड में तो कभी कभार ऐसा लगता है कि ये ज्यादा बेटर ब्लेंड है, तो ये चीज ऐसी है जिसे आप जरूर अपना बना सकते हो अगर आपको Spicebomb extreme पसंद है तो। थर्ड स्पॉट पर चलते हैं और थर्ड स्पॉट जो मिला है वो मिला है जीवोंशी Gentleman Reserve Privee, यानी ये जो परफ्यूम है इसके क्लोन को। यार ये क्या गजब का परफ्यूम है, ये आपको पता ही है। कायद इंटेंस जो है लत्ताफा का, वो भी एक परफ्यूम है जो इसका क्लोन है, बट वो आजकल सुना है कि बहुत ज्यादा मिल नहीं रहा है मार्केट में, तो उसकी कमी ये आपको महसूस नहीं होने देगा। ये है Gentleman Reserve Privee. तो दोस्तों प्रेजेंटेशन तो इनकी सेम है, क्या इनको दिखाने का फायदा है, बट यार चीज अच्छी है एकदम, आपको जीवोंशी Gentleman Reserve Privee की याद दिलाएगी और मानना पड़ेगा कि अलबैत aldimashqi ने अच्छा काम किया हुआ है, तो ये भी मुझे काफी अच्छा लगा। सेकंड स्पॉट पर चलते हैं और यहाँ भी ऐसा है कि बहुत ज्यादा clones अवेलेबल नहीं है, बट मैं आपको दिखा देता हूँ। और यहाँ पे आपको मिलेगा अरमानी के कोड एब्सोल्यू का क्लोन, और जो ये क्लोन है इसका नाम है कोड एब्सोल्यू। <laughs> तो ये है अलबैत aldimashqi का कोड एब्सोल्यू और ये आपको हम्म, अरमानी के कोड एब्सोल्यू जैसी ही वाइब देगा। साथ ही एक और परफ्यूम है फ्रेग्रेंस वर्ल्ड का जो आपको Armani Code Absolu की याद दिलाएगा, जो है हार्मनी कोड एब्सोल्यू। तो इसकी तो बोतल भी वैसी है, ये नाम से भी वैसा ही है और स्मेल भी इसकी बिल्कुल बिल्कुल वैसी ही मिलेगी आपको।
जैसी कोड एब्सोल्यू की होती है, यानी एक क्रीमी सी, बहुत अच्छी, सूदिंग, रिफाइंड, मॉडर्न, बेहतरीन खुशबू जो लोगों को पसंद आती है। बट जो आज का नंबर वन परफ्यूम है, वो परफ्यूम आपको याद दिलाएगा ऐसे परफ्यूम की जिसके clones कमेंट में सबसे ज्यादा पूछे गए हैं मुझसे। सब लोग पूछते हैं यार कि अजारो The Most Wanted का कोई क्लोन बता दो भैया। तो ये रहा दोस्तों अजारो The Most Wanted का क्लोन और ये है अलबैत aldimashqi का The Most Wanted. तो The Most Wanted जो है ये आपको बिल्कुल याद दिलाता है अजारो की The Most Wanted की। और आपको पता है यार कि मुझे मोस्ट वांटेड कितना पसंद है, वैसे ही मुझे आजकल ये पसंद आ रहा है जो है मोस्ट वांटेड मैन। तो इसका जो नाम है वो है most wanted man, the most wanted नहीं है, मोस्ट वांटेड मैन है इसका नाम। इसका नाम The Most Wanted है। तो हल्का फुल्का सा चेंज कर देते हैं, बट आपको पता चल जाता है कि ये किसके क्लोन हो सकते हैं। तो ये है दोस्तों अलबैत aldimashqi के perfumes. और अभी जो मुझे पर्सनली काफी पसंद आ रहे हैं उनमें से तो एक यही है The Most Wanted वाला, कोड एब्सोल्यू वाला, L,Nuit भी काफी अच्छा है जो कि La Nuit de l'Homme की याद दिलाता है। बाकी Aventus का क्लोन तो है ही, और निशाने Hacivat वाला, ये पांच अभी मेरे टॉप फेवरेट बने हुए हैं। तो आप इनको जरूर ट्राई कर सकते हो। अलबैत aldimashqi ने ऐसा काम किया हुआ है कि आपके पैसे उतने बर्बाद नहीं होते हैं। मुझे सही लगे और आपको भी ये उतने बुरे शायद नहीं लग पाएंगे, बस थोड़ी सी इनको अपनी प्रेजेंटेशन पे और थोड़ी बिल्ड क्वालिटी पे यानी स्प्रेयर पे थोड़ा सा और ये ध्यान दे दे तो और ज्यादा मजा आ जाए। तो जिन लोगों को भी डाउट था कि अलबैत aldimashqi के perfumes ट्राई करने चाहिए नहीं करने चाहिए, कैसी क्वालिटी है, तो यार कर लेने चाहिए। इनके perfumes ऐसे हैं कि आप आराम से ट्राई कर सकते हो। डिकेंट वगैरह लेकर पहले ट्राई कर लो और फिर जो आपको अच्छा लगता है उसकी आप फुल बोतल ले लो। तो ये तरीका आपके लिए सबसे बेस्ट रह सकता है। अब दोस्तों लाइक कर दो जल्दी से ये वीडियो, ये रहा बटन, बिना लाइक करे मैंने पहले ही बताया कि जाना नहीं है, ये बटन है, बिल्कुल दबा दो इसको एकदम, ए, दबा दो बिल्कुल भी, छोड़ो मत इस बटन को, एकदम दबा दिया तो दबा दो। हाँ ऐसे यार कितने अच्छे लोग हो आप। तो हम दोस्तों मिलते हैं फिर ऐसे ही किसी वीडियो में। अगर कोई नए बंदे हैं तो सब्सक्राइब करके भी जाना और अपना ख्याल जरूर रखना। तो तब तक के लिए प्लीज टेक केयर, बाय।